नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Ooplar Guru पे। दोस्तों यहाँ पे बात करने वाले हैं बहुत ही बड़े इशू के बारे में, जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स बार बार पूछ रहे थे कि सर हमारा अभी तक छात्रवृत्ति का पैसा नहीं आया है। दोस्तों आज उसी के बारे में बहुत बड़ी खुशखबरी सभी स्टूडेंट्स के लिए आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। क्या है लेटेस्ट अपडेट, पूरी की पूरी चर्चा आज इस वीडियो में करने वाले हैं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अगर अभी तक आप हमारे इस चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं तो नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन आपको दिख रहा होगा और बगल में एक बेल आइकन दिख रहा होगा, ज़रूर दबा दें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दें ताकि कोई भी छात्रवृत्ति से रिलेटेड अपडेट कभी भी मिस ना हो। दोस्तों आपको बता दें कि अभी विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है और विधानमंडल में जो बहस होती है उसमें सबसे गर्म मुद्दा यही है कि सारे स्टूडेंट्स का जो सारा का सारा जो पैसा है छात्रवृत्ति का वो अभी तक नहीं गया है। तो दोस्तों जो रिजल्ट्स आपके सामने निकल के आए हैं वो आपको बता दें, ध्यान से ज़रा सुनिएगा कि मार्च तक जो है वो सारे के सारे स्टूडेंट्स का सारा जो S C S T caste है, जो ओ बी सी है, जनरल जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सभी का सारा का सारा पैसा यहाँ पे दे दिया जाएगा। मार्च एक लास्ट डेट रखा गया है, मार्च के आगे आपका कोई भी यहाँ पे नहीं बढ़ने वाला है। दोस्तों बहुत सारा चीज़ें यहाँ पे मैटर कर रहा था, बहुत सारा चीज़ें बताया जा रहा था, बहुत सारे प्रोसेस में फंस जा रहा था यहाँ पे पैसा कि इसके आगे प्रोसेस बढ़ ही नहीं रहा है, कभी किसी का किसी चीज़ में प्रोसेस दो दो महीना तीन तीन महीना फंसा हुआ है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे लास्ट डेट बताया जा रहा है, यहाँ पे मार्च तक, मार्च के आगे आपका यहाँ पे डेट नहीं जाने वाला है। मार्च तक आपका सारा का सारा पैसा आपके अपने अकाउंट में मैसेज चला जाएगा, आपके फ़ोन पे मैसेज जाने वाला है, ताकि कि आपका जो सारा का सारा जो पैसा है छात्रवृत्ति का वो आपके अकाउंट में पहुंच गया। एक और अपडेट कि इस बार उन देखिए पहले ये भी बताया जा रहा था कि वो सभी स्टूडेंट्स जिनका सत्तर परसेंट यहाँ पे अटेंडेंस कंप्लीट है उन्हीं को यहाँ पे छात्रवृत्ति दी जाएगी, लेकिन ऐसा सभी चीज़ें रद्द कर दी गई हैं क्योंकि यहाँ पे जो कोरोना के कारण जो बंद था सब कुछ, इस कारण इन सभी चीज़ों को रद्द कर दिया गया। ऐसा कोई भी नियम लागू नहीं होता और सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे जिन्होंने अप्लाई किया था उन सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे e kalyan और छात्रवृत्ति का पैसा यहाँ पे दिया जाना है। दोस्तों अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप ज़रूर लिखें इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, आपको आपका जवाब ज़रूर दिया जाएगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट्स इस बात को समझ पाएँ और इस बात से एक उन्हें पता चले, ताकि कोई भी और कंफ्यूजन में ना रहे, ताकि कि कब पैसा आएगा और या फिर कब और आने वाला है। मार्च लास्ट डेट रखा गया है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और दोस्तों कोई भी अपडेट छात्रवृत्ति से रिलेटेड कोई भी अपडेट मिस ना करने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, ज़रूर सब्सक्राइब करें और बगल में एक बेल आइकन होगा उसको ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के साथ, जो भी बिहार सरकार आपके लिए अप्लाई करेगी उसके लिए उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।